हाय एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है Laxmi kitchen में एक नई वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं गांव की देसी sabji, लोइये और ग्वार फली की sabji. बहुत ही टेस्टी बनती है फ्रेंड्स ये sabji. तो इसके अंदर हमने इनको अच्छा सा कट कर लिया है और इनके देखिए छोटे छोटे पीछे में टुकड़े कर लिए हैं। और यहाँ पर मैं यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के छोटे जो काचर होते हैं उन काचर को भी मैं इसके अंदर कट करके डाल दूँगी ताकि खटाई से जो ये sabji बहुत टेस्टी बनेगी। और लहसुन की कलियों को मैंने छील लिया है। चलिए फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी लोइये की और ग्वार फली की। तो मैंने एक कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई के अंदर डाल देते हैं ऑयल। ऑयल हम यहाँ पर सरसों का यूज़ करेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर सरसों का ऑयल डाल दिया है इसके अंदर और इसको अच्छा सा गर्म कर लेते हैं। तो ऑयल हमारा अच्छा सा गर्म हो चुका है। अब इसमें डाल देते हैं जीरा। जीरा हमने यहाँ पर एक चम्मच के करीब डाल दिया है। तो फ्रेंड्स, वीडियो में बने रहें और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। और जो मेरे चैनल में नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके आगे जो बेल आइकन बटन है उसे प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो आप देख सकते हैं जीरा हमारा अच्छा सा गोल्डन फ्राई हो चुका है। अब हमने जो ग्वार की फली ली है उसको आज हम उबालेंगे नहीं, उसको सीधा ही बनाएंगे। तो सीधा बनाने के लिए सबसे पहले मैं इसको इसके अंदर वो ग्वार फली ही डाल देती हूँ और उसको अच्छा सा फ्राई कर लेती हूँ ताकि जो ये इसका कच्चापन है वो दूर हो जाए और ग्वार फली अच्छी सी फ्राई हो जाएगी और उससे हमारी जो sabji है बहुत ही टेस्टी बनेगी, खुशबूदार बनेगी। तो देख सकते हैं आपने, मैंने ग्वार फली को डाल दिया और इसको अच्छा सा मिक्स करते हैं और इसको चलाएंगे। दो से तीन मिनट तक इसको फ्राई कर लेंगे। इसका कलर आप देख सकते हैं चेंज हो जाएगा हल्का हल्का। तो इसे हमें चलाते हुए दो मिनट हो चुके हैं और जो ग्वार फली का कलर है वो भी हल्का सा चेंज हो चुका है। तो इसको हमें दो मिनट और चला लेते हैं ताकि ये अच्छी सी फ्राई हो जाए, ताकि कच्चापन इसका दूर हो जाए। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया उनका बहुत बहुत धन्यवाद। और फ्रेंड्स, वीडियो में वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए, तभी आपको पता चलेगा कि मैंने ये ग्वार फली और लोहिए की sabji किस तरीके से बनाई है। तो ये देखिए इसका कलर भी कितना चेंज हो चुका है और ये अच्छी अच्छी फ्राई भी हो चुकी है। अब इसमें हम डाल देते हैं जो हमने लोइये और वो लिए थे उसको भी हम डाल देंगे, उनको भी हमें फ्राई करना है। अच्छा सा फ्राई कर लेंगे। पहले हम डाल देते हैं इसके अंदर काचर और जो Loiya लिया था हमने वो भी इसके अंदर मैंने डाल दिया है। सॉरी, कैमरे की वजह से आपको दिखा नहीं पाई। अब इसको हम अच्छा सा मिक्स कर लेते हैं और मिक्स करने के बाद में हम इसमें डालेंगे मसाले। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसको मैंने डाल दिया है और अब इसको मिक्स कर लेती हूँ मैं और इनको भी अच्छा सा फ्राई कर लेंगे। आधे से ज़्यादा sabji तो हमारी इसी तरीके से बन जाएगी, फ्राई फ्राई करने में ही बन जाएगी और बहुत ही टेस्टी sabji बनेगी। इसमें हम पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे क्योंकि जो Loiya होता है उसके अंदर भरपूर पानी होता है और उसमें पानी डालने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं होती है। तो आप देख सकते हैं मैं इसको इस तरीके से मिक्स कर देती हूँ। और अब इसमें हम डालेंगे मसाले।
तो फ्रेंड्स, मसालों में सबसे पहले हम डालेंगे इसके अंदर नमक। नमक से ये सब्ज़ी जल्दी बन जाती है और स्वाद के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया मैंने। हल्दी पाउडर आधा टेबल स्पून, धनिया पाउडर एक टेबल स्पून और इसको अच्छा सा मिक्स कर देते हैं। लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच और इसको अच्छा सा मिक्स कर लेते हैं। और पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे क्योंकि हमें ग्रेवी वाली सब्ज़ी नहीं बना रहे हैं, बिल्कुल फ्राई सब्ज़ी बना रहे हैं, सूखी सब्ज़ी बना रहे हैं और बहुत ही टेस्टी बनती है फ्रेंड्स ये सब्ज़ी। और गांव की देसी सब्ज़ी है और इस वक्त ये सब्ज़ियाँ बहुत ज़्यादा उपलब्ध है क्योंकि खेतों के अंदर ये सब्ज़ियाँ मिलती हैं और खेतों में अभी ये सब्ज़ियाँ लगी हुई हैं तो सभी को आसानी से मिल जाएंगी। मार्केट वाली अगर हम सब्ज़ी लाकर बनाते हैं तो उसका टेस्ट इतना अच्छा नहीं आता है जितना हम अपने खेतों से तोड़कर बनाते हैं, उसका टेस्ट बहुत ज़्यादा आता है। तो फ्रेंड्स, ये खेतों की सब्ज़ी लाई हुई है, इसकी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है और इस सब्ज़ी में हमें ज़्यादा कोई तामझाम की भी ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल सिंपल तरीके से बनती है ये सब्ज़ी। तो ये देखिए, इसको अच्छा सा मिक्स कर देते हैं हम। और इसमें आप देख रहे हैं थोड़ा थोड़ा पानी आपको नज़र आ रहा होगा क्योंकि इसमें जो अब हमने लोइया घेरा था तो लोहिए की वजह से इसमें पानी हो चुका है। तो इसको अब ढक्कन लगा के थोड़ी देर पका लेते हैं हम। तो अब ढक्कन लगा दिया है, हटा दिया है इसको। देखिए अब मिक्स कर लेते हैं फिर से। अब सब्जी हमारी बन गई है, थोड़ी सी और चेक कर लेते हैं, इसको बना लेते हैं थोड़ी देर और। तो इसको फिर से ढक्कन लगा के छोड़ देते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, लहसुन बिल्कुल सब्जी हमारी रेडी हो चुकी है। इसको अच्छा सा मिक्स कर देते हैं और फिर से इसको ढक्कन लगा के पका लेते हैं। अब देखिए फ्रेंड, ढक्कन हटा दिया है, सब्जी का कलर देखिए आप कितना प्यारा कलर आ चुका है और कितनी प्यारी हमारी सब्जी बन गई है। सब्जी को अलग बर्तन में सर्व कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, कितनी शानदार हमारी सब्जी बनी है। इसे मैं अलग बर्तन में सर्व कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक ऐसी सिंपल सी और आसान सी रेसिपी के साथ। Laxmi kitchen, धन्यवाद, बाय बाय। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो फ्रेंड्स, मैंने इसके अंदर लहसुन भी डाला है, तो वो पीछे आपको मैं बता नहीं पाई क्योंकि कैमरे की वजह से थोड़ी आवाज़ में दिक्कत हो चुकी थी, इसीलिए। तो इसके अंदर लहसुन भी घेरा गया है और इसमें बहुत टेस्टी सब्जी बनती है। तो friends, thank you, bye bye. Comment करके ज़रूर बताइएगा कि रेसिपी कैसी।